तो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप सब अच्छे से होंगे। तो सामने आपको इस वाइट बोर्ड्स में आपको दिख रही होंगी फोर टाइप जो है हमारा फिक्सेटिव केमिकल हम कहें या फिर पाउडर्स कहें, वो हमने लिखे हुए हैं। तो आपको दिख रहे होंगे। फर्स्ट है हमारा जैस्मिन क्रिस्टल, उसके बाद है हमारा रोज़ क्रिस्टल और थर्ड है हमारा यारा यारा पाउडर का नाम दे सकते हैं, चाहे केमिकल आप बोल सकते हैं। उसके बाद है हमारा इंडोल। तो ये जो चार आइटम्स हैं ये एक फिक्सेटिव टाइप के केमिकल्स हैं, पाउडर्स हैं। तो टॉपिक में बात करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट, अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि Agarbatti business से रिलेटेड ऐसी कुछ इन्फॉर्मेशन आपके लिए हमारे चैनल के थ्रू मिलती रहेंगी। तो चैनल आप ज़रूर सब्सक्राइब करके रख लीजिए। तो ज़्यादा समय ख़राब करते ना हुए बात करते हैं हम अपने टॉपिक के ऊपर। और बेसिकली जो है आज जैसे कि अभी हमने फोर टाइप के केमिकल्स पाउडर्स के नाम लिखे हुए हैं, लेकिन हम किसी एक जो पर्टिकुलर केमिकल्स के बारे में जानने की कोशिश करेंगे, और ये है हमारा जैस्मिन क्रिस्टल। इसके बारे में जो है छोटी छोटी चीज़ों के बारे में समझना ज़्यादा ज़रूरी है। तो आज हम सिर्फ एक टॉपिक के के ऊपर बात करेंगे, जैस्मिन क्रिस्टल। तो सबसे पहले हम बात करते हैं जैस्मिन क्रिस्टल के बारे में। इसका एक एग्जांपल मैं आपको लेके दिखाता हूँ केमिकल्स को। तो ये कुछ इस तरीके से दिखने वाली जो है पाउडर्स हैं, जो कि अभी मैंने यूज़ में इसे खुले में रख दिया था तो थोड़ा सा केमिकल इसमें रिएक्शन हुआ, हवा के प्रभाव में आने के कारण इसका जो है कलर थोड़ी सी चेंज हो गई है। दिखने में ये आपको पूरी वाइटनेस दिखेगी। जैसे कि मैं एक रोज़ क्रिस्टल का एग्जांपल लेता हूँ तो कुछ इस तरीके के वाइटनेस कलर में ये भी होती है, जैसे कि दोनों का अंतर आप देख सकते हो। तो कुछ इस तरीके से ये दिखती है। हालांकि अभी ये इसमें कुछ कुछ चीज़ें हो जाने की वजह से कलर इसमें चेंजेस हो चुकी है। और इसके जो दिखने का तरीका है और जो इसका प्रोसेस है वो आगे हम बात ही करेंगे। तो दिखने में ये प्योर फाइन नहीं होती है, जैसा कि आप अभी आप देख पा रहे होंगे। तो इसमें थोड़ी सी छोटी छोटी जो है गांठें बन के होती हैं, मतलब प्योर चिकनापन ये नहीं होता। जैसे कि यारा यार आप देखोगे तो हाथ में लेने से ही वो फिसलने लग जाता है, तो उस तरीके से ये नहीं है। जैसे कि अभी आपको दिख रहा होगा। तो इसमें क्या है, छोटी छोटी गांठें होती है और ये जो दिखने में ये भी चिकनापन होता है और जो है इसका एक अच्छा, मतलब हमारे अगरबत्तियों के लिए एक वरदान मैं कहना चाहूँ, जो कि हम जो यूज़ करते हैं, जैसे कि हमारा धूना बनता है, धूना अगरबत्ती, हमारा लोबान अगरबत्ती बनता है, मसाला अगरबत्ती हम बनाते हैं, तो उस टाइप के अगरबत्तियों के लिए ये एक रामबाण है, जिसका एक अच्छा, जैसे नोट के बारे में मैं बात करना चाहूँ तो एक ख़ास तरीके के नोट इसमें निकल के आते हैं, जो फ्रेगनेंस होती है इसकी वो काफ़ी लास्टिंग होते हैं। और जो हमारा जैस्मिन का नाम इसे दिया गया ना, तो ये जैस्मिन के फेवर का ही एक केमिकल है, जिसके नाम से इसे जैस्मिन क्रिस्टल कहा जाता है। और देखा जाए तो इसका यूज़ परफ्यूम्स, हमारे जो परफ्यूम्स के कंपाउंड्स जो बनते हैं ना, उसमें भी इसका यूज़ किया जाता है। जैसे कि मैं बोलूँ तो जैस्मिन में खासा इसका सॉरी, अभी जैस्मिन में इसका खासा जो परफ्यूम्स है हमारे, जैस्मिन का हो, मोगरा का हो, मोगरा के जो परफ्यूम्स है तो उसमें भी कुछ मात्रा में इसकी यूज़ जो है किया जाता है। जैस्मिन में अलग अलग तरह के, के इसके जो है कंपाउंड्स तैयार होते हैं, तो उसमें अच्छा इसका यूज़ किया जाता है। और अब जो अब कोई भी फ्लावर नोट्स के जो परफ्यूम्स होते हैं उसमें भी इसका कुछ ना कुछ एलिमेंट यूज़ किया जाता है जैस्मिन क्रिस्टल का। और इसे तो हम परफ्यूम के साथ, परफ्यूम में तो यूज़ होता ही है, और वो जो परफ्यूम्स बनाने वाले हैं वो किस तरीके से इसे यूज़ करते हैं। लेकिन जो पाउडर्स फॉर्म की अगरबत्तियाँ होती हैं, जिसके बारे में मैं आपको बताना ही चाह रहा था, तो पाउडर फॉर्म की जो अगरबत्तियाँ होती हैं उसमें काफ़ी अच्छे मात्रा में इसे यूज़ किया जाना चाहिए। मैंने खुद ट्राई ही किया है, तो मैं इसी सोच की वजह से मैंने ये वीडियो अभी बना रहा हूँ कि लोगों को इसके बारे में मैं कुछ बता पाऊँ। और उसके बाद जो है हम इसे किस तरीके की अगरबत्तियों में यूज़ कर सकते हैं उसके बारे में जानेंगे। तो जैसे कि अभी आप देख पा रहे होंगे, तो इसे जो है हम जैसे कि हमारा ड्राई फॉर्म की अगरबत्ती हो, जो सूखी अगरबत्तियाँ होती हैं, जिसमें से हमारा धुबा धूना अगरबत्तियाँ हो गया, लोभान हो गया, इसके बाद मसाला अगरबत्ती हो गई हमारी। और जैसे कि आप काऊ डंग से बना रहे हो या फिर धूप स्टिक्स आप बना रहे हो, तो उस टाइप के जो प्रीमिक्स है उसमें यूज़ कर सकते हो। इसका यूज़ करने का मेथड वही होता है। और इसे आप 10 ग्राम से लेके 20 ग्राम एवरेज, क्योंकि ये थोड़ी सी कॉस्टली चीज़ हो जाती है, तो 10 ग्राम से एवरेज प्रीमिक्स में 1 केजी के बेस में आप इसे यूज़ कर सकते हो, डाल सकते हो। इसमें एक जो नोट है, ये एक जो आपका ड्राई फॉर्म की अगरबत्ती होगी, जैसे बेसिकली मैं एक एग्जांपल में लेता हूँ लोबान अगरबत्ती। तो लोबान अगरबत्ती में ज़्यादातर लोबान का जो एक पाउडर्स है वो यूज़ होता है, या फिर उसका जो है कॉन्सन्ट्रेट यूज़ होता है। बेसिकली दो तीन चीज़ें होती हैं, राल में भी वही होता है। और तो इस तरीके जो परफ्यूम्स होती हैं ना, तो उसका ये जो जो एक नोट है उसको ये नोट को मेंटेन करके रखता है और फ्रेगनेंस को लास्टिंग बना के रखता है। सुगंध देखने को मिलेगी, एक जो बेहतरीन जो नोट है वो निकल के आएगा और एक लास्टिंग जो होती है अगरबत्ती में वो आपकी रहेगी। तो ये इसका एक खासा यूज़ है जैस्मिन क्रिस्टल का, इसका आप ज़रूर यूज़ कीजिए। और हो सके तो इसे प्रीमिक्स में आपको जो आप मिक्स में साथ में जो आपका इंग्रेडिएंट्स होता है, बेसिकली लोभान के लिए हो या फिर आपका धूना के लिए हो या फिर आपकी मसाला अगरबत्ती के लिए हो या फिर फुल फ्लावर बेस्ड जो परफ्यूम्स होते हैं उसके लिए हो, तो उसमें क्या है आपको 10 ग्राम से एवरेज स्टार्टिंग 10 ग्राम मैं बोलूँ तो काफ़ी, वो क्वालिटी भी आपकी डिपेंड रहेगी कि क्वालिटी आप किस तरीके के जो जैस्मिन क्रिस्टल है वो लिए हुए हैं, तो जिस तरीके की क्वालिटीज़ होगी उतना अच्छा वो बूस्टिंग करेगा। तो मिनिमम इसका रेशियो है 10 ग्राम आप इसे यूज़ कर सकते हो। और इसका जो है एक बेहतरीन, बहुत अच्छे तरीके से एक नोट निकल के आएगा और इसका जो है फ्रेगनेंस भी काफ़ी समय तक बरकरार रहेगा। तो यही था जैस्मिन क्रिस्टल के बारे में। और जो इसके आने वाले सेकंड पार्ट में हम जानेंगे रोज़ क्रिस्टल, यारा यारा और इंडोल के बारे में। और उम्मीद करता हूँ कि ये जो छोटा सा हमारा टॉपिक था जैस्मिन क्रिस्टल के बारे में वो आपको अच्छी लगी होगी। और नेक्स्ट वीडियो में जो है इन जो तीन चीज़ों हैं बाकी हुई है उसको हम कवर करेंगे। मिलते हैं आने वाले नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।